खम्बा घनी mharo Rajasthan परिवार पे आप सबका बहुत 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 स्वागत है, घनों घनों अभिनंदन आप सबका। और आई होप सारे एम आर पी एन्स अच्छे हैं। प्रतिबद्ध सीरीज़ कैसी लग रही है आप सबको, प्लीज़ अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में दिया करें, ठीक है। और हमने खनिज स्टार्ट किए हैं। लास्ट वाली क्लास में कॉपर जो ताम्र है उसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं बताना भूल गई थी, तो आज हम यहीं से शुरुआत करेंगे। और 5000 सब्सक्राइबर्स हमारे हो गए हैं, तो अब मैं चाहती हूँ ये 5000 सब्सक्राइबर्स जो हैं हमारे हर वीडियो पर 5000 व्यूज़ आए विद इन वन डे, एक दिन के अंदर अंदर, ठीक है। तो कम्युनिटी हमारी जो है वो सारी कम्युनिटी एक्टिव रहे, मैं ऐसा चाहती हूँ, क्योंकि mharo Rajasthan पढ़ेगा भी बढ़ेगा भी, ठीक है। वो तभी होगा जब पाँच के पाँच हज़ार सब्सक्राइबर्स एक्टिव हों, सारे के सारे जो जो रेगुलर वीडियोज़ आते हैं उनको देखें, ताकि आपको पढ़ाई पे लास्ट मोमेंट पे भागना नहीं पड़े कि ये भी कर लें ये भी कर लें, ठीक है। साथ साथ करते रहोगे तो अच्छी अच्छी तैयारी होती रहेगी। प्रतिबद्ध सीरीज COLLEGE LECTURER EXAM के लिए है, REET के लिए है, RAS के लिए है, ACF के लिए है, सभी एग्जाम्स में आपको ये चीज़ें काम आने वाली हैं, ठीक है। COLLEGE LECTURER की डिटेल्स मुझसे पूछी थी, यूट्यूब पे हम बच्चे प्रतिबद्ध सीरीज में जितना मैं कवर करा पाऊंगी यहाँ पे करेंगे। दूसरा अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे हमारा जो फ्री लाइव टेस्ट होता है रात को 9 बजे, उसके थ्रू मैं आपको करवाऊंगी टॉपिक के टेस्ट साथ साथ हाथों हाथ जो सीरीज हमने स्टार्ट की हुई है। कल मैं टेस्ट आप लोगों का ले नहीं पाई थी, मेरी तबीयत सही नहीं थी, तो आज का, कल का और परसों का तीनों टेस्ट आज रात को 9 बजे होंगे। आपको उसमें ज्वाइन कैसे करना है ये बड़ा प्रॉब्लम आता है, ठीक है। तो लिंक जो है बच्चे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, लिंक फॉर टुडेज टेस्ट करके मैं लिखती हूँ, उस लिंक पे आप क्लिक करो। अगर आपने अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड नहीं कर रखा है तो वो डाउनलोड हो जाएगा आपका। उसके बाद उस टेस्ट पर जाने के लिए एक्टिवेशन कोड है अपना MRP10। क्या कोड लगाओगे बच्चों? MRP10, हाँ ऊपर लिखा हुआ है ना, ये रहा MRP10 code लगाओगे, आपको टेस्ट में फ्री एंट्री मिल जाएगी। दूसरी आप लोगों की जो डिमांड है प्लस कोर्स की, तो वो फरवरी के पहले हफ्ते में आ रहा है। तब तक मैंने कहा था 10 दिन अपने वेस्ट ना करें, तब तक प्लस को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि मेरे बहुत सारे कोर्सेज पड़े हुए हैं जिनके थ्रू आप COLLEGE LECTURER के सिलेबस को पूरा कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं कॉपर से, यानी कि ताम्र से। इसकी जो ओर यानी कि इसके जो अयस्क आपको याद करने हैं उसमें कुछ नहीं करना, कॉपर नाम पकड़ लो। यहाँ से हम क्या नाम पकड़ने वाले हैं बच्चों? कॉपर नाम पकड़ने वाले हैं। देखो बहुत आसान है, कुछ नहीं। इसकी जितनी भी ओर हैं या इसके जितने भी अयस्क हैं सबके अंदर मुख्य रूप से मोस्टली कॉपर शब्द आपको देखने को मिलेगा और आइट कर देना है। आयरन के जब किए थे मैग्नेटाइट, आयरन कैसा होता है, बहुत टाइट धातु होती है, तो वहां पे टाइट टाइट लगाया था हमने पीछे, हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, लिमोनाइट, ठीक है, इस तरीके से। यहाँ पे आपको कॉपर का बना दो क्यूपराइट, क्या बना दोगे कॉपर का? क्यूप्राइट बना दोगे। लिखा हुआ है ना दूसरी साइड, हाँ लिखा हुआ है बच्चों हिंदी में, ठीक है। दूसरा कॉपर पाइराइट, कॉपर को थोड़ा फैला दिया, कॉपर पाइराइट तार बनती है ना इससे, बिजली के उसमें यूज होती है बिजली के तारों में, ठीक है। और जो है बच्चे कॉपर की तार बिछाने के लिए आसपास वाले जिलों से लोग आ गए थे, बच्चे सब एक दूसरे को बुला रहे थे आजो आजो, तो आजो आजो से एज्यूराइट भी कॉपर की ही है, इसको याद कर लो। और एक बचा है मैलाकाइट, जब जमीन में खोदाई खुदाई वगैरह होगी, हाथ कपड़े गंदे सब मैले तो होंगे, तो उससे याद कर लो कॉपर की एक और का नाम है मैलाकाइट। कुछ मुश्किल है? कोई मुश्किल नहीं है। कॉपर की, तांबे की, ताम्र की अयस्क के नाम क्या है? क्यूपराइट, उसको थोड़ा फैला दो, कॉपर पाइराइट, सबको बुला रहे हैं खुदाई के लिए, एजुराइट और मैले हाथ पैर मैले तो होंगे, और मैलाकाइट, ठीक है। राजस्थान के अंदर कॉपर के रिजर्व्स की बात करें, अगर भंडार की बात करें तो हमारे पास सबसे ज्यादा है, नंबर वन पे हम लोग आते हैं। अगर उत्पादन यानी प्रोडक्शन की बात करें तो हमारा नंबर दूसरा है। और झुंझुनू को हम क्या बोलते हैं? कॉपर डिस्ट्रिक्ट, यानी कि ताम्र नगरी भी इसको बोला जाता है, या तांबा जिला बोल लीजिए, या फिर इसको आप सभी ताम्र नगरी बोल लीजिए, ठीक है। कॉपर को हम क्या बोलते हैं? ताम्र नगरी भी बोलते हैं। ये क्लियर है? आई होप कल वाला कॉपर बहुत कम बच्चों ने अभी तक वीडियो देखा है, ठीक है। मैं इतनी मेहनत करके आती हूँ, आप वीडियो देखते भी नहीं हो, फिर कैसे बात बनेगी बताओ। फिर पेपर में मुझे मत कहना कि लास्ट टाइम पेपर से एक दिन पहले सारे वीडियोस देखने मुश्किल होते हैं, फिर कॉल आते हैं मैडम कोई शॉर्टकट बता दो। पढ़ाई का कोई शॉर्टकट नहीं होता, पढ़ाई को सिंपल किया जा सकता है, जो मैं करवा के दे रही हूँ। आपको तो सिर्फ वीडियो देखना है एक से दो बार, आपकी चीज़ें माइंड में फिट होंगी, इतनी मेरी गारंटी है, आप नहीं भूलोगे एग्जाम तक इसको, ठीक है। तो स्टार्ट करो करना, ठीक है। चले आगे शुरू करते हैं। तो आज का हमारा जो जिला है वो है बच्चों बच्चों आज मैं आपको कौन सा जिला पढ़ाने जा रही हूँ, देखो अभी तक हमने कौन कौन से जिले कर लिए, पहले ये नज़र डालते हैं। अभी तक हमने रिवीजन बहुत ज़रूरी है। Metallic Minerals यानी कि जो धात्विक मिनरल हैं उसके अंदर फेरस और नॉन फेरस यानी कि लोह और गैर लोह होते हैं। उसके अंदर मैंने आपको तरीका बताया था आयरन मन, यानी कि फेरस में सिर्फ दो ही आने हैं, आयरन और Managese. नॉन फेरस के अंदर बाकी सारे आएंगे जिनसे ज्वेलरी बनती है, सिल्वर, गोल्ड, सोना, चांदी, लेड, जिंक, सीसा जस्ता ही बोलते हैं इसको, कॉपर, ताम्र और Tungsten को Tungsten बोलते हैं, ठीक है। तो अभी तक हमने कवर कर लिया है आयरन और अभी तक हमने कवर कर लिया है कॉपर, ठीक है। एक ये जो हमारी सीरीज है इसका नाम ना मैंने खनिज वाले को Part 1 डाल दिया, मुझे लगता है फिर आप लोगों को दिक्कत होगी, Part 8 कर देंगे इसको, Part 9 कर देंगे, ताकि आपको प्रतिबद्ध सीरीज की सारे वीडियोस लगातार मिल जाए, ठीक है। एक दो एक दो डालूंगी तो आप फिर से कंफ्यूज हो जाएंगे। अगर इस चीज के लिए एग्री हो तो आप बोलो कि यस मैम, ठीक है, वाई एम करके टाइप कर दो कि जी हाँ पार्ट एट पार्ट नाइन ही इसको रखेगा। ठीक है, चलो तो आज हम बात करने वाले हैं, आज हम अपने मन की बांसुरी बजाने वाले हैं। ठीक है, किसका भजन सुनने वाले हैं, बांसुरी कौन बजाते हैं? हमारे श्री भगवान श्री कृष्णा, जिनको हम माधव भी बोलते हैं। तो माधव की बांसुरी के रस में आज हम सब लोग डूबने वाले हैं और Managese को याद करने में मन बहुत लगने वाला है। तो आज हम याद करेंगे Managese. क्या एक ही मिनरल पढ़ेंगे आज? नहीं नहीं नहीं, आज हम दो मिनरल्स पढ़ने वाले हैं। दूसरा, मन की बांसुरी में हम जब खो जाएंगे, माधव की बांसुरी के रस में जब हम खो जाएंगे तो हमारे दिल में क्या बजने लग जाएगी? उनके रस की घंटियां बजने लग जाएंगी। और घंटियों से कैसी आवाज आती है? टन टन की आवाज आती है। तो दूसरा मिनरल जो हम याद करेंगे Tungsten याद करेंगे आज। ठीक है, क्लियर है सबको? तो मन से शुरू करें, Managese से शुरू करते हैं। चलिए शुरू हो जाते हैं। Managese की जो और के नाम है, जो इसके अयस्क हैं, आज साथ साथ ही कर लेते हैं, फिर मैं भूल जाती हूँ ये करवाना आपको। अयस्क जो है, ठीक है, इसके अंदर आपको याद कैसे करो, मन से याद कर लो। एक गाना सुना है, साइला रो साइला रे क्या बोला तू बोल रे, है ना, वो मन की मतलब आवाजें आती है, तो साइला पायरा ऐसे याद कर लो, साइलोमेनाइट। ठीक है, और जब माधव के रस में आप खो रहे हो, खो रहे हो, खो रहे हो, बहुत ज्यादा खो रहे हो, रोंगटे खड़े हो रहे हैं, आपको गूज बम्स आ रहे हैं, मन में घंटियां बज रही हैं, तो आपका टेम्परेचर भी ऊपर जा रहा है। तो पायराइट अगर आपको पता हो, पायरा जो शब्द यूज करते हैं फीवर से यूज करते हैं, आपका पारा बढ़ रहा है। तो दूसरी जो और है उसका नाम है पायरोल्यूसाइट। ठीक है, और एक इसके नाम है ब्रोमाइट। तो ये तीन अयस्क के नाम है किसके बच्चों? Managese के। देखो हिंदी वाले बच्चे परेशान नहीं हो, लिख रही हूं मैं, साइलोमेलाइन, साइलोमेलाइन याद हो गया। पारा बढ़ रहा है हमारा, गूजबम्स हो रहे हैं हमें, तो पायरोल्यूसाइट, पायरो पायरो रुको रुको लिख रही हूं मैं, आता है मुझे लिखना, पायरोल्यूसाइट। ठीक है, तो और मैंने कहा था हिंदी की स्पेलिंग में गड़बड़ हो तो भाई इग्नोर कर देना मुझे, ठीक है, मुझे ब्रोनाइट, ब्रोनाइट। ठीक है, तो ये तीन आपको याद हो गए। अब जो है हम आपको जिले याद करवाएंगे। मन की बांसुरी बजाई, ठीक है, Managese दिखने में ऐसा दिखता है और हमारे माधव मन की बांसुरी बजा रहे हैं, बहुत बहुत रसीली है उनकी, ठीक है, रस में हम डूबने वाले हैं, देखते हैं कौन कौन से जिले आएंगे। और ये याद रखना, ये बांसुरी कौन से कलर की है, गोल्ड की है। तो ये याद रखना, ये जो बांसुरी बजाई है ना माधव ने, ये सोने की बांसुरी है, ये आगे काम आएगा जब हम गोल्ड मिनरल करेंगे, जब हम स्वर्ण खनिज को कवर करेंगे। ठीक है, तो मन की बांसुरी बजाई माधव ने। ठीक है बच्चों, एक सेकंड देना मुझे, हाँ एक सेकंड एक सेकंड। मन की बांसुरी बजाई माधव ने, तो कौन से जिले में मिलेगा Managese? सवाई माधोपुर के अंदर मिलेगा। ठीक है, ऐसी बांसुरी बजाई, ऐसी बांसुरी बजाई कि ऐसा रस फैलाया माधव ने। मन की बांसुरी जो माधव की थी बहुत ज्यादा रसीली थी। कैसी थी? बहुत ज्यादा रसीली थी। आवाज जो है कहाँ तक पहुंची? हमारे मेवाड़ तक आवाज पहुंची। आवाज कहाँ तक पहुंची? मेवाड़ तक आवाज पहुंची। आवाज ऐसी पहुंची कि पूरा का पूरा उदयपुर, पूरा का उदयपुरा उदयपुर सवाई माधव की बांसुरी के रस में डूब गया। क्या हो गया बच्चों? डूब गया पूरा का पूरा उदयपुर। ठीक है, यहाँ तक हो गया आप लोगों को। और जो है क्या होता है इसमें, हाँ, फिर जो है उदयपुर के राजा, उदयपुर के राजा जो हैं वो सोचते हैं भाई माधव इतनी दूर से बांसुरी बजाते हैं, हमें अपने यहाँ पे भी एक माधव का रूप चाहिए। ठीक है, तो राजसमंद के लोगों ने एक बड़ा विशाल मंदिर अपने यहाँ पर बनवा लिया माधव का। ठीक है, राजसमंद के लोगों ने अपने यहाँ पर एक बड़ा सा विशाल सा मंदिर बनवा लिया। तो ये तीन जिले हो गए। एक और देखते हैं, एक और है बच्चों, हाँ ये हो गया, यस, हाँ सारे हो गए, एक रह गया, कौन सा रह गया? मन की बांसुरी बजाई, तो बांसुरी से याद कर लो बांसवाड़ा, बांसवाड़ा। ठीक है, तो इन चार जिलों में मुख्यतः हमें क्या मिलेगा? Managese मिलेगा। जिले याद हो गए, मुश्किल तो नहीं लग रहे? जल्दी से लाइक सब्सक्राइब शेयर ठोक दो। ठीक है, मस्त वाला लाइक, मस्त वाला सब्सक्राइब। जो नए मेंबर्स जुड़े हैं एमआरपीएन फैमिली का हिस्सा बन जाइए सब्सक्राइब करके घंटे बजा के, ताकि सारे वीडियोस के लिंक्स आपको मिलते रहें, नोटिफिकेशन आते रहें। और शेयर कीजिए, क्योंकि mharo Rajasthan पढ़ेगा भी बढ़ेगा भी, जो हर ग्राम पंचायत तक पहुंचाना है वो तो शेयरिंग से ही होगा। ठीक है, तो वो आप लोगों को काम करना है। ठीक है, चले तो इसके अंदर समझ में आया, मन की बांसुरी बजाई, बांसुरी से बांसवाड़ा जिले में मिलेगा। किसने बजाई? माधव ने बजाई, तो सवाई माधोपुर के अंदर मिलेगा। और ऐसा रस फैलाया पूरा का पूरा उदयपुर इनकी भक्ति में डूब गया। तो उदयपुर जिला और राजाओं ने सोचा फिर भगवान माधव का एक दूसरे रूप का मंदिर अपने यहाँ पे बनवाया, तो राजसमंद जिले में। चारों जिले हो गए। अब इनके खदानों के नाम याद करें, कौन कौन सी खदान है। माधव के रस में डूब गए, ठीक है बच्चों, माधव के रस में डूब गए, तो सवाई माधोपुर के अंदर जो जगह है उसका नाम है, सवाई माधोपुर के अंदर जो जगह है उसका नाम है रिवासा। क्या नाम है बच्चों? रिवासा, सवाई माधोपुर। ठीक है, सवाई माधोपुर के अंदर जगह का नाम क्या है? रिवासा। पूरा का पूरा उदयपुर, पूरा का पूरा उदयपुर इनके रस में डूब गया। तो डूबने से याद रखो देबारी, देबारी, देबारी याद है, कॉपर में भी करवाया था मैंने, देबारी। पूरा का पूरा उदयपुर डूब गया, सारा का सारा, तो स्वरूप पूरा, ठीक है, स्वरूप पूरा, यहाँ पे पकड़ो सारा और पूरा, तो स्वरूप पूरा उदयपुर डूब गया। उदयपुर में याद रखना बच्चों, डूबने से याद रखो, उदयपुर के अंदर देवारी जगह है जहां पे हमें Managese मिलता है, और देबारी के अंदर हमें कॉपर भी मिल रहा था, तांबा भी मिल रहा था, पिछली क्लास में किया था। जिन्होंने इसके पहले दो पार्ट नहीं देखे हैं जरूर जाके देखिएगा, ठीक है। और रिवर्स वाले भी ये कहूंगी, प्रतिबद्ध सीरीज पार्ट वन से देखोगे तो सारी नदियां समझ में आएंगी, क्योंकि लिंक बैठता है, ठीक है, क्योंकि लिंक बैठता है। क्लियर है सबको? ठीक है, तो उदयपुर के हो गए, सवाई माधोपुर के हो गए। राजसमंद के लोगों ने क्या सोचा, राजाओं ने क्या सोचा, वो क्या बनवाने वाले हैं? मंदिर बनवाने वाले हैं। कौन सा मंदिर है राजसमंद में? माधव के दूसरे स्वरूप का, श्रीनाथ जी का। तो राजसमंद के अंदर नाथ द्वारा के अंदर, राजसमंद में नाथ द्वारा के अंदर हमें Managese मिलता है। Managese याद करना मुश्किल है, मन की बांसुरी बजाना बहुत आसान है। ये तीनों याद हो गए। उदयपुर में सारा का सारा उदयपुर डूब गया मन की बांसुरी में, उनके रस में, तो उदयपुर में देबारी स्वरूपपुरा। मेरे साथ साथ बोलो, याद करो, मुझे रटवाना है, घोट के पिलाने है, क्योंकि मुझे रिजल्ट चाहिए आप लोगों से, मुझे रिजल्ट चाहिए, आपका पेपर के रिजल्ट की लिस्ट में नाम आना चाहिए, ठीक है बच्चों। और सवाई माधोपुर के रस में रिवासा, और राजसमंद के लोगों ने नया मंदिर बनवाया है श्रीनाथ जी का, तो नाथ द्वारा। अब कौन सी रह गई? मन की बांसुरी। बांसवाड़ा में कौन कौन सी जगह है, ठीक है, बांसवाड़ा में कौन कौन सी जगह है? देखो बांसवाड़ा के अंदर Managese सबसे अधिक मिलता है, ठीक है। राजस्थान के अंदर सबसे अधिक Managese कहाँ मिलता है? सबसे अधिक मात्रा में बांसवाड़ा में मिलता है, ठीक है, क्योंकि यहीं तो बांसुरी बजा रहे हैं, यहीं की तो बांसुरी है, ठीक है। अब माधव ने ये जो बांसुरी बजाई, बांसुरी बजा के अपनी लीला दिखाई। क्या दिखाई बच्चों? अपनी लीला दिखाई, ठीक है। लीला दिखाई तो माधव ने किसका वध किया था? अपने ही मामा कंस का वध किया था। लीला दिखाई तो जो कंस था, ठीक है, कंस के जितने सगे संबंधी थे, ठीक है, उनको, उनको क्या कर दिया? ऊपर खूंटे से टांग दिया। तभी तो वध तो करना था बुराई का, काले खूंटे से बांध दिया, ठीक है, काले खूंटे से बांध दिया। अच्छा, कंस और कंस के जो सगे संबंधी है वो लड़ने के लिए कौन सा हथियार लेकर आए? तलवार लेकर आए। वो क्या लेकर आए? तलवार लेकर आए। लेकिन हमारे माधव तो माधव हैं, फिर कहते तुम्हें तलवार शलवार कुछ नहीं, मेरे लिए तो बांसुरी काफी है, मेरी लीला देखते जाओ। और सब जो है ऊपर ऊपर एक एक करके टंगते गए। अब ये इतना अच्छा सा सीन जब यहाँ पे हो रहा था, तो जब भी कुछ अच्छा हो रहा होता है, जब भी कुछ अच्छा हो रहा होता है, याद है ना, आकाश से सारे भगवान आ जाते हैं। और कृष्ण के, भगवान विष्णु के जो एक बहुत अच्छे भक्त हैं वो कौन है? नारद, नारद, नारायण। तो नारद भी आ गए इसको देखने के लिए, हम मिस नहीं कर सकते। भोलेनाथ भी अपनी साधना से उठ के वो भी आ गए, तो शिव जी भी आ गए, ठीक है। और कंस को और कंस के सगे संबंधियों को माधव ने काले खूंटे से टाके क्या कर दिया? खदेड़ दिया। क्या कर दिया बच्चों? खदेड़ दिया, ठीक है। अब इनकी बांसवाड़ा की खानों के नाम देखते हैं एक्चुअल में क्या है भाई, ठीक है, स्टोरी तो पूरी हो गई। तो बांसवाड़ा के अंदर जगह का नाम है लीलवाना। क्या नाम है बच्चों? लीलवाना, ठीक है। और उसके बाद कंस से याद कर लो कसला, कंस से याद कर लो कसला जगह का नाम है। और उसके अलावा एक सेकंड बच्चों, हाँ, सगे से याद कर लो सगवा, सगे से याद कर लो सगवा। ये किससे लड़ने आए? तलवार से, तो जगह का नाम है तलवाड़ा। क्या नाम है? तलवाड़ा, ठीक है। काले खूंटे से टांग दिया तो जगह का नाम है काला खूंटा, ठीक है। इसको देखने के लिए कौन आए? नारद आए, तो नरदिया जगह का नाम है, ठीक है। शिवजी आए तो सिवोनिया, शिवजी आए तो सिवोनिया, ऐसे ही याद होंगे ये, ठीक है। और खदेड़ दिया तो खेतिया, ठीक है, Managese खत्म हो गया। इतना सा ही है, इतना सा क्यूट, इतनी अच्छी स्टोरी सुनाई है, लाइक तो बनता है, मस्त वाला लाइक अभी तक नहीं ठोका है तो ठोक दो, चिपका दो, ठीक है, झटक फटक से, ठीक है। चलो, क्योंकि हम लाइक भी करते हैं, सब्सक्राइब भी करते हैं, शेयर भी करते हैं। Managese हो गया फिनिश, ठीक है। अब हमें क्या करना है, Tungsten करना है। Managese याद हो गया ना, फिर से देख लो, सवाई माधोपुर, उदयपुर, राजसमंद और मन की बांसुरी बजाई तो बांसवाड़ा के अंदर यहाँ यहाँ पे मिलेगा, ठीक है, क्लियर है सबको। चलो अब हम बात करते हैं, अब मन में क्या बज रही है, जब मन की बांसुरी बज रही है तो मैंने बताया मन में, हमारे मन में क्या बज रही है, घंटियां बज रही हैं, टन टन की आवाज आ रही है। हम क्या करने वाले हैं, Tungsten. तो Tungsten को किससे याद करेंगे, इसमें टन टन ही ज्यादा आ रहा है, टन टन से याद करेंगे, घंटी से याद करेंगे इसको हम, ठीक है। घंटी भी कौन सी है, सोने वाली घंटी है, ठीक है। अब जो है मंदिर के अंदर आप जा रहे हो, ठीक है, मंदिर के अंदर जा रहे हो, घंटी बजा रहे हो, घंटी कभी देखी है, घंटी कभी देखी है मंदिर के अंदर ऐसे धागे से, रस्सी से ऊपर से बंधी हुई होती है, ठीक है। हमारी ये स्पेशल घंटी है भाई, श्री कृष्णा की घंटी है ये, जो है हमने ऊन के धागे से बांधी हुई है। किससे बांधी हुई है, मंदिर के अंदर घंटी, इमेजिन करो ऊन के धागे से। और ये ऊन के जो धागे हैं अपने, इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, वूल बोलते हैं, यस और नो, वूल बोलते हैं। और ये जो ऊन है ना, बड़ी कश्मीर वाली प्योर पश्मीना वाली ऊन है, याद कर लो। और ये बहुत ज्यादा शिमर कर रही है, क्या कर रही है, बहुत ज्यादा चमकारे लश्कारे मार रही है, बहुत ज्यादा शिमर कर रही है, चमक रही है। तो इस वूल से क्या याद होगा, इस वूल से Tungsten के अयस्क याद होंगे, इस वूल से Tungsten की और याद होने वाली है, ठीक है बच्चों, क्या याद होने वाले हैं, Tungsten के अयस्क याद होने वाले हैं। तो Tungsten के अयस्क में कौन सा शब्द आएगा, वूल शब्द आएगा। देखो जरा, वोल्फ्रेमाइट, ठीक है, या वूलफ्रेमाइट भी लिख सकते हो, वोल्फ्रेमाइट, ठीक है, और वूल फ्रोम, फ्रेमाइट और फ्रोम, बस इतना सा करना है, ठीक है। और मैंने क्या मारा, शिमर की तरह चमक रही है, तो शेलाइट। दूसरी जो है वूल फ्रोम को हम क्या बोलते हैं, शेलाइट भी बोलते हैं। इसकी और इसके अयस्क याद हो गए Tungsten के, ठीक है, याद हो गए। अब दूसरा निमोनिक कौन कौन से जिलों में मिलती है, ऐसा से दिखता है Tungsten, ठीक है, लेकिन हम तो ऐसे याद करेंगे भाई, हमें ऐसे ही याद हो रहा है, हम क्या करें, ऐसे ही करना है हमें, ठीक है, ठीक है, हो गया, ठीक है। अब हुआ क्या मैं बताती हूँ, ये कौन कौन से जिलों में मिलती है। अब जब घंटी बजाते हो तो हाथ आपके सिर से ऊपर जाता है या नहीं जाता, मुझे एक बात बताओ। ऐसे नीचे से तो घंटी नहीं बजती, ऊपर से ही बजती है, ठीक है। तो ये कौन से जिले में मिलेगी, सिरोही में मिलेगी। सिर के ऊपर से घंटी बजा रहे हैं तो कौन से जिले में, सिरोही में बजा रहे हैं, ठीक है। और कौन सा मंदिर कौन सा है, आज तक जितनी हमने बातें की है नाग देवता की बातें, नाग देवता को मना रहे हैं कि हमारी भक्ति से प्रसन्न हो जाए, ठीक है। तो Tungsten कहाँ पे मिलेगा, ये मंदिर कहाँ पे है, ये मंदिर Tungsten, टन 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 आवाज आ रही है, चिंटू के नाना के घर में है। किसमें है, चिंटू का जहाँ पे ननिहाल है ना, नाना के घर वहां पे है, ठीक है। तो मंदिर किसका है, नाग देवता का, तो नागौर में मिलेगा।
ठीक है। अब चिंटू जो है ना स्मॉल बेबी है, नाना के घर उसको दर्शन करवाने लेकर गए हैं नाग देवता के, उसके नाना के कुल देवता है, ठीक है। तो उसको किस में लेके गए हैं, नाना के घर पालने में लेकर गए हैं। किस में लेके गए हैं, पालने के अंदर। जो बेबी का आता है ना वो क्रॉल आप देखते होंगे, पालने के अंदर। तो तीसरा जिला कौन सा हो गया, पाली। तो इन तीन जिलों में हमें मिलने वाला है Tungsten. याद हो गया, नागौर, पाली, सिरोही। आओ जरा उस पर देखते हैं, नक्शे पे देखते हैं भाई, हमें नक्शे से बिना समझ नहीं आता, ठीक है। तो सबसे पहले याद कर लो, घंटी बजा रहे हैं सिर के ऊपर से, सिरोही जिला हो गया, ठीक है। कहाँ पे है ये जिला जो है हमारा, ननिहाल के अंदर है। तो ननिहाल में चिंटू कैसे जा रहा है, पालने में जा रहा है, तो सिरोही और पाली में मिलेगा Tungsten हमें। तीसरा जो है ननिहाल बहुत दूर, कौन से मंदिर में जा रहा है, नाग देवता के मंदिर में, तो हमें मिलेगा नागौर के अंदर, ठीक है। तो Tungsten की देखा एक ही लाइन में है तीनों जिले, एक ही लाइन के अंदर हमें क्या मिल रहा है, Tungsten मिल रहा है, ठीक है। जिले याद हो गए तीन जिलों में Tungsten, ठीक है, तो तीन जिलों में मिल रहा है, सिरोही, पाली और नागौर, ठीक है। अब इसकी जगह याद करें, इसकी खान और खदान कुछ मुश्किल है का, कुछ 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 मुश्किल नहीं है बच्चों। अच्छा बच्चों, इतना मैं मान के चल रही हूँ, इतना मैं मान के चल रही हूँ कि आपको पता है नागौर में डिडवाना जो है, डिगाना क्या है, झील है, ठीक है। तो नागौर के अंदर हम किस लिए जाते हैं, भक्ति करने जाते हैं भगवान की, ठीक है। तो याद कर लो नागौर में जो जगह का नाम है डिगाना, डिगाना तो जगह है ही, झील है ही, और दूसरा भाखरी, भक्ति करने जा रहे हैं तो भक्ति का भाखरी बना दो, ठीक है। भक्ति करने जा रहे हैं नाग देवता के टेम्पल में, तो ये जगह हो गई, ठीक है। उसके बाद पाली में, पालने में कहाँ जा रहा है, नाना के यहाँ, तो पाली में जो जगह है उसका नाम है नाना कराब, ठीक है, नाना कराब, पाली में जो जगह है उसका नाम है नाना कराब। अब सिर के ऊपर से घंटी बजा रहे हैं, ठीक है। अब सिर के ऊपर क्या होते हैं, हमारे बाल होते हैं, तो सिरोही में जो जगह का नाम है वो है बालदा। सिरोही में जगह का नाम क्या हो गया बच्चों, बालदा। सिर के ऊपर से घंटी बजा रहे हैं तो उपरला क्या हो गया, जगह का नाम क्या हो गया, उपरला हो गया, ठीक है। और कौन से मिस हो गई देख लेते हैं एक बारी, ठीक है। तो ये तो पक्का से याद हो गई होंगी। सिरोही की देखते हैं पहले, हम कौन सी देखते हैं पहले, सिरोही की। ये देखो बालदा, ठीक है, ऊपर से तो खेड़ा उपरला, ठीक है, खेड़ा उपरला, इतना आपको याद रह जाएगा, ठीक है। और जो है सिरोही जो है देवताओं का घर है, कॉपर मिल रहा था दिलवाड़ा में, तो यहाँ पे याद कर लो आबू रेवदार और देवा का बाड़ा, देवताओं का घर बोलते हैं, अबोर्ड ऑफ लॉर्ड्स बोलते हैं सिरोही को, इतना तो हमें पता है, तो इतना तो याद कर लेंगे। तो देवा का बाड़ा, ठीक है, और जो है आबू रेवदार में हमें मिलेगा अपना क्या, Tungsten मिलने वाला है, ठीक है। और नागौर के अंदर मैंने याद करवाई दिया, भक्ति करने जा रहे हैं नाग देवता की, तो डिगाना भाखरी, ठीक है। और पाली के अंदर जगह का नाम हो गया नाना कराब। और हमारे दो, मैं दो इम्पॉर्टेंट से इम्पॉर्टेंट से Managese खत्म हो गए हैं, वो मिनरल्स खत्म हो गए, Managese और Tungsten. याद हुआ कि नहीं हुआ बताओ? एक लाइक तो बनता है, शेयर बनता है, सब्सक्राइब बनता है, जल्दी से कर दो। और कमेंट्स, जब मैं नहीं बोलती हूँ तो कमेंट्स नहीं करते हो आप, कमेंट्स करते हो मेरा एनर्जी लेवल ऊपर हो जाता है, ठीक है। फिर नहीं करते हो फिर मैं बस समझ लो आप, ठीक है, तो बस कर दिया करो, ठीक है। अच्छा बच्चों, ये तो हमने बात कर ली। दूसरा जो है, अगर आप हमारे प्लस कोर्सेज ज्वाइन करना चाहते हो, COLLEGE LECTURER के लिए कोर्स आ रहा है, ऑलरेडी कोर्सेज है भी, तो आप जब तक नया कोर्स आता है अभी से प्लस ज्वाइन कर लो। ऐसा नहीं है, एक बच्चे ने क्वेश्चन पूछा कि मैडम अभी प्लस ज्वाइन कर ले, दस दिन पढ़ाई कर ले, नया कोर्स आएगा तो उसके लिए अलग से पैसे भरने, कुछ किसी के लिए अलग से पैसे नहीं भरने, चाहे आप RAS की तैयारी कर रहे हो, चाहे REET की कर रहे हो, पटवारी, पुलिस, सबके लिए एक ही पैसे हैं, ठीक है। तो आपका क्या बच रहा है, टाइम बच रहा है, आपका मनी बच रहा है। तो बी स्मार्ट अनअकैडमी प्लस को ज्वाइन करके, ठीक है, ये मेरे कोर्सेज की लिस्ट है। जो मेरा ACF वाला कोर्स है, इससे बच्चों Rajasthan geography, Rajasthan art and culture, किसी भी अपने COLLEGE LECTURER के सिलेबस को आप पूरा कर सकते हो। तो अभी ज्वाइन कर लो, ठीक है। तीन महीने का सब्सक्रिप्शन ले लो, कोड लगा लो MRP10, ताकि आपको दस परसेंट डिस्काउंट मिल जाए। जो RAS की तैयारी कर रहे हैं, English Medium में मैं इंडियन आर्ट एंड कल्चर पढ़ा रही हूँ, ज्वाइन कर लो। Hindi Medium में मैंने पॉलिटी पढ़ाना शुरू कर दिया, राजस्थान पॉलिटी, बाकी सारे एजुकेटर्स दूसरे सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं, सबकी बारी आती है ग्रुप बैच कोर्सेज के अंदर, ठीक है। तो अभी मेरे दोनों करंटली लाइव चल रहे हैं कोर्सेज, तो आप ज्वाइन कर सकते हो इसको, कोई अलग अलग पैसा तो देना नहीं है। REET वाले बच्चों के लिए REET लेवल वन का कोर्स है अलग से, लेवल टू का कोर्स है, सोशल साइंस, साइंस, मैथ्स, तो सब ज्वाइन करो। ऑल इज वन ऑफर चल रहा है भाई। कौन सा ऑफर है? ऑल इज वन। करना क्या है आप लोगों को, ACF वाले बच्चे मात्र एक महीने का सब्सक्रिप्शन ले, बाकी मैं उनको कहूंगी जितना पढ़ लिया उसको रिवाइज करें, ठीक है। और REET वाले बच्चे, COLLEGE LECTURER वाले तीन महीने का, RAS वाले बिना सोचे बिना समझे दो साल का, क्योंकि RPSC इतना टाइम तो लगा ही देती है। MRP10 कोड लगाओ और बिंदास ज्वाइन करो, बहुत इकोनॉमिकल है, कोई ज़्यादा पैसे नहीं लग रहे। आईफोन वाले बच्चे लैपटॉप से एनरोल कर ले, ठीक है, या किसी के एंड्रॉयड फ़ोन से एनरोल कर ले, अपना ही अकाउंट नंबर मेल आईडी डाल के, क्योंकि आप जब आईफोन से करते हो तो आपको वैलिडिटी एक्सटेंशन मिलता है, लेकिन मैंने देखा है ज़्यादातर बच्चों को डिस्काउंट चाहिए होता है दस परसेंट, तो उसका सिंपल सा तरीका है, कोई ज़्यादा उसमें कुछ बर्डन नहीं है, फिर आप उसको आईफोन पे भी प्ले कर सकते हो, ठीक है। तो सब कुछ बता दिया। अच्छा, mharo Rajasthan परिवार की आवाज़ अनअकैडमी प्लस पे बच्चा किसी कैटेगरी में जाए भाई, SSC, banking, railway, NEET, cheat, IIT, JEE, किसी की तैयारी करनी हो बैंकिंग की, चाहे पेड कोर्स हो चाहे फ्री क्लास देखनी हो, MRP10 कोड लगाओ। जो नौ बजे टेस्ट है वो बिल्कुल फ्री है, उसके लिए बस कोड लगाना है MRP10, कुछ नहीं करना। नौ बजे आ रहे हो ना आज, सबके करेंगे आज, चारों मिनरल्स के एमसीक्यूज कराने वाली हूँ मैं टेस्ट के अंदर, ठीक है। और बस ज्वाइन करो, आ जाओ, मिल जाओ, ठीक है। mharo Rajasthan परिवार की बस आवाज़ गुजानी है मुझे अनअकैडमी पे, सोच लिया है मैंने, ठीक है। और ये सब आप लोगों के साथ हम ज़रूर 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 करेंगे, इतना मुझे कॉन्फिडेंस है, ठीक है। तो वीडियो पसंद आए लाइक सब्सक्राइब शेयर कीजिए। थैंक यू सो मच सबको घनी घनी Ram Ram. Tea coffee break snack जो लेना है लेके आ जाओ, नौ बजे टेस्ट के अंदर मिलते हैं, ठीक है।